Hey guys, welcome to Wifi Classes with Deepa and Gaurav. दोस्तों एक शानदार टॉपिक लेकर आया हूं मैं, जिसमें हम लोग बात करेंगे टॉप 30 जी के क्वेश्चन, जो कि पार्ट 16 है। पार्ट 15 तक वीडियो बन चुके हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, टेंशन की कोई बात नहीं, जाके देख लीजिएगा। ये वीडियो स्पेशली एक बंदा था, टीडी नाम से कोई चैनल का नाम है किसी का, कोई बंदे ने अपना डिमांड रखी थी कि भाई पार्ट 16 लेकर आओ, उसको वीडियो पसंद आ रहे थे, तो मैंने कहा क्यों ना भाई की डिमांड पे वीडियो बनाया जाए, क्योंकि कमेंट जो करता है मैं उसकी बात ज़रूर सुनता हूँ, तो इसलिए मैंने वीडियो बनाया है। तो ध्यान से देखिएगा दोस्तों, आपको बहुत हेल्प मिलेगी और आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, ये क्वेश्चन आपके लिए बेनिफिशियल होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला point, how many bones are present in human ears. अपने ह्यूमन के अपने कानों में कितनी हड्डियां प्रेजेंट होती हैं दोस्तों? वो होती हैं छः, एक कान में तीन, दूसरे कान में तीन, हो गई टोटल छः। अब देखो नाम उनका क्या है दोस्तों, क्वेश्चन यही आ जाता है कि वो तीन हड्डियों का नाम बताइए कौन कौन सी है। एक है मेलियस, दूसरी है इनकस, तीसरी है स्टेप्स। बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्टेप्स वाली, ये भी ध्यान रखिएगा, मेलियस, इनकस, लेकिन स्टेप्स किस लिए? क्योंकि ये smallest bone of the ear. Question ये आ जाएगा कि भैया which is the smallest bone of the ear. आपको अगर पता है स्टेप सबसे छोटी हड्डी होती है तो आप टिक लगाना और धूम मचा देना, और मैं चाहता हूं कि आपका एक भी क्वेश्चन गलत ना हो, इसलिए ध्यान रखना तीन होती हैं बोन, मेलियस, इनकस और स्टेप्स, याद रखिएगा सबसे छोटी स्टेप्स। ओके, दूसरा क्वेश्चन देखो, which is the smallest muscle in the ear. भैया अपने कान के अंदर मसल भी होती है, जो कि सबसे स्मॉलेस्ट मसल कौन सी है दोस्तों, वो है स्टेपिडियस। तो कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों, अभी मैंने जो आपको बताया ये सबसे छोटी हड्डी है मेरे भाई, लेकिन ये सबसे छोटी मसल है ये, तो स्टेपिडियस वाली सबसे मसल है और सबसे छोटी हड्डी है स्टेप्स नाम से। ओके, इस तरीके से मैंने इसको याद रख लिया। मैंने और ट्रिक बनाई थी कि बोन एक छोटा सा वर्ड है, चार लेटर का, चा, अपने चार लेटर का वर्ड है, ठीक है, तो स्टेप्स भी छोटा सा वर्ड है, मसल थोड़ा बड़ा है तो स्टेपिडियस थोड़ा बड़ा है, तो इस तरीके से मैंने लिंक कर लिया, आपको भी हेल्प मिलेगी। ओके, थर्ड देखिए, which device is used to measure very low temperature of objects. Objects के सबसे कम से कम टेम्परेचर नापने वाली डिवाइस का नाम दोस्तों उसे बोलते हैं क्रायोमीटर। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, अपने इन्वेंशन एंड इंस्ट्रूमेंट से बहुत क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, केमिस्ट मतलब ये फिजिक्स का पार्ट है और हमेशा ये इंस्ट्रूमेंट्स है और कौन कौन ने क्या बनाया, डिस्कवरर, इन्वेंटर, यहाँ से क्वेश्चन आते हैं, तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा ये, है ना। डिस्क्रिप्शन में एक और लिंक डाल दूंगा जिसमें मैंने सारे के सारे ऑब्जेक्ट, सारी डिवाइसेस बताई हैं भैया कि बैरोमीटर क्या करता है, हाइग्रोमीटर क्या करता है, है ना, दुनिया भर के जितने मीटर हैं सारे बता दिए हैं, जाके ज़रूर देखिएगा आपको अगर ग्रोथ चाहिए है तो, है ना। मैं आपकी हेल्प करना चाहता हूँ, that's why I am making this video. और डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक मिलेंगी, आप जाके देख लेना भाई। आगे बढ़ते हैं, ये देखिए, which device is used to measure very high temperature. भैया ये कौन सी डिवाइस है जो सबसे ज़्यादा हाई टेम्परेचर को मेजर करती है? इसका नाम है दोस्तों पायरोमीटर। बहुत ही इंपॉर्टेंट है पायरोमीटर। मैंने ट्रिक क्या बनाई थी, मैंने इसकी ट्रिक बनाई थी कि भैया बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर है तो एक छोटा सा बच्चा है वो रोने लगा, तो पायरो के अंदर बढ़ा रहा रो, तो भैया बोला क्यों भैया तुम क्यों रो रहे हो, तो बोला रहे भाई बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर, बहुत गर्मी लग रही, पंखा पंखा बंद हो गए हैं। तो इस तरीके से मैंने ट्रिक बना ट्रिक बना ली कि pyrometer is used to measure very high temperature. ज़रूर जाके देखिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आपकी हेल्प करना चाहता हूं तो भैया ज़रूर जाके देखना वीडियोस, अगर मेरी बात में थोड़ा दम लग रही है या ट्रस्ट आ रहा है तो।
Fifth, what is the source of energy in sun? भैया सन के अंदर जो सोर्स ऑफ एनर्जी वो किस वजह से होती है? सन के अंदर जो रिएक्शन होती है वो न्यूक्लियर फ्यूजन होती है। कई बार क्वेश्चन आ चुका है, ध्यान रखिएगा, न्यूक्लियर फ्यूजन होती है सन के अंदर भैया, फ्यूजन है ना, फ्यूजन ध्यान रखना, फिशन नहीं है ये, F I double S I O N ये नहीं है, फ्यूजन है, फ्यूजन, फ्यूजन ध्यान रखिएगा। Sixth, what is the hearing range of human ear? अपने दोस्तों अपने कान की रेंज क्या होती है सुनने की? तो ये कान अपना सुन सकता है 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज। बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है, ध्यान रखिएगा। 20 हर्ट्ज टू 20,000 हर्ट्ज, बिल्कुल ध्यान रखना, भूल मत जाना मेरे भाई। और 20 हर्ट्ज से नीचे वाले ये अपने कुत्ते बिल्ली और ये चमगादड़ मंगादड़ और जो है ना पक्षी पक्षी होते हैं ना, वो सुन लेते हैं, इसलिए बहुत उनके कान बहुत सेंसिटिव होते हैं। समझ में आया? तो इतनी बात ध्यान रखिए अपने लिए कि 20 हर्ट्ज टू 20,000 हर्ट्ज। ठीक है, मैं दोस्तों प्रॉपर पढ़ाऊंगा स्लोली ताकि आपको समझ में आए। अगर किसी को लगता है कि स्पीड स्लो है तो प्लीज़ स्पीड बढ़ा ले और अच्छे से देख ले, है ना। Name the device which convert solar energy into electrical energy, इसे बोलते हैं दोस्तों फोटोवोल्टिक सेल। ये तो भैया इसका मॉडर्न नाम हो गया फोटोवोल्टिक सेल। सिंपल बात, बात बात यह है कि अपने जो सोलर पैनल लगे होते हैं ना अपनी छत पे सोलर पैनल, ठीक है, उसी को बोलते हैं, जो कि सोलर एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। आपने कई जगह देखा होगा, है ना। एट्थ वाला देखिए दोस्तों, ये है what is the acceleration due to gravity at the centre of the earth. अपने पूरे अर्थ की सेंटर ऑफ ग्रेविटी पर भैया, मतलब सेंटर पॉइंट पे ग्रेविटी का क्या हाल है, क्या स्टेटस है, तो भैया वो होती है ज़ीरो। अच्छे से ध्यान रखना, अपने पूरे पृथ्वी में, अपने पूरे अर्थ में बीच का सबसे सेंटर पॉइंट जो भी होगा वहाँ अपनी ग्रेविटी ज़ीरो होगी, इस बात को आपको ध्यान रखना है। और सबसे ज़्यादा ग्रेविटी कहाँ होगी दोस्तों? पोल्स पर होगी, नॉर्थ पोल और ये अपनी साउथ पोल। तो नॉर्थ पोल पर सबसे ज़्यादा ग्रेविटी होगी और साउथ पोल पर सबसे ज़्यादा ग्रेविटी होगी। अब मैं आपसे प्यारा सा और शानदार क्वेश्चन पूछता हूँ STATIC GK कि भैया नॉर्थ पोल पे अपने कौन जा चुका है और साउथ पोल पे कौन जा चुका है। ये अगर कोई चैंपियन है थोड़ा सा पढ़ने वाला तो उसको पता होगा, या फिर गूगल करो भाई, पूछो गूगल वाली मैडम से, बताइए वो कि हे गूगल, तो भैया who has gone in the north pole, तो बताएगा उसका नाम क्या है जो भी है, तो जरूर आंसर बताइएगा। मैं उम्मीद करूंगा कि आप टैलेंटेड है, आंसर ज़रूर देंगे। ये देखिए, what is the S I unit of electromagnetic induction, इसको बोलते हैं दोस्तों टेस्ला। टेस्ला इसकी एस आई यूनिट है। जल्दी जल्दी पढ़ाऊंगा आप थोड़ा सा। Atomic theory of matter was given by Dalton. Atomic theory किसने दिया दोस्तों? ये डाल्टन ने दिया है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, स्टैटिक क्वेश्चन आ जाते हैं। ये देखिए, which device is used to measure radioactivity, कौन सी डिवाइस है जो रेडियो एक्टिविटी मेजर करने के लिए काम आती है? इसको बोलते हैं दोस्तों जीएम काउंटर। इसका फुल फॉर्म है गीगर म्यूलर काउंटर। तो जीएम काउंटर ध्यान रखिएगा, रेडियो एक्टिविटी की बात आएगी तो, है ना, मेजर करने की, ठीक है। अब देखो ट्वेल्थ है, what is the height of geostationary satellite from the earth. अपने अर्थ से जो जियो से जियो स्टेशनरी सैटेलाइट जो ऊपर उड़ते हैं, चलते हैं, उनकी क्या डिस्टेंस होती है, कितनी रेंज पर उड़ते हैं वो दोस्तों मोस्टली ऐसा बताते हैं पैंतीस हज़ार आठ सौ किलोमीटर की रेंज के ऊपर रहते हैं, जो अपनी धरती है, और यहाँ से पैंतीस हज़ार आठ सौ किलोमीटर ऊपर उड़ते हैं ये, है ना, और अप्रोक्सीमेटली इसको छत्तीस हज़ार भी लिख देते हैं, तो ध्यान रखिएगा कुछ भी ऑप्शन आ सकता है। ओके, ये देखिए what is the working principle of washing machine ये तो बहुत शानदार है, आपके घर में वॉशिंग मशीन अगर होगी तो आपको पता होगा भैया कि इसमें कौन सी प्रोसेस होती है। दोस्तों, इसे बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन। एक बार फिर से बताता हूँ, इसे बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन, है ना। और सेंट्रीपिटल आपको समझ में आ गया हो, जो मौत का कुआँ होता है दोस्तों, बचपन में आप देखने जाते होंगे मौत का कुआँ, जहाँ गाड़ियाँ ऐसी चलती हैं कुएँ के अंदर, है ना, गड्ढा बना के, तो उसमें सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है, ठीक है, सेंटर की तरफ, इसलिए सेंट्रीपिटल। लेकिन भाई वॉशिंग मशीन में क्या होता है, जो कपड़े वपड़े चलते हैं ना, तो वो ऐसे मतलब ऐसे ऐसे चलेगा ना, बाहर की तरफ चलता है, तो बाहर की तरफ फोर्स लगता है, तो इसको बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन। एक और एग्जाम्पल देता हूँ, बचपन में आपने लाइलुप्पा देखा, लाइलुप्पा वो जो अपन ऐसे उंगली में फंसा के रबर से लाइलुप्पा खेलते थे, तो उस लाइलुप्पे को रबर से ऐसे घुमाते हैं तो कैसे घूमता है, ऐसे ऐसे घूमते जाएगा फ्लोर पर घूमते घूमते, और एक टाइम आएगा वो टूट के बाहर निकल जाएगा। इसी को बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगेशन फोर्स। जो फोर्स है ना बाहर की तरफ लगता है, तो बाहर की तरफ टेंजेंशियल इधर जाता है वो टूट के, तो उसको बोलते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। मतलब लाइलुप्पा में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगता है और अपने मौत के कुआँ में सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है। समझ में आया भाई? ये देखिए फोर्टीन है, what is the SI unit of torque. Torque की एसआई यूनिट क्या है? न्यूटन मीटर। ध्यान रखना पड़ेगा, कोई तरीका नहीं है। What is the main purpose of choke in tubelight. देखो भाई, ट्यूबलाइट के अंदर जो चोक लगी रहती है, क्या आपने कभी सोचा है कि उसका क्या काम है? वो क्या करती है? Reduce current in the circuit. भैया चोक इसलिए लगाते हैं कि मान लो एकदम से करंट खूब सारा आ गया ट्यूबलाइट में, बम से आपका ट्यूबलाइट फूट जाएगा और अंधेरे में बैठे रहोगे, काहे की पढ़ाई, कोई पढ़ाई मढ़ाई नहीं, फिर मोमबत्ती जला के जीवन यापन करो। इसलिए चोक लगा लेते हैं भाई, ताकि ज़्यादा करंट एकदम से ना आए। ओके, समझ में आया? चलो अब चोक से एक क्वेश्चन आ गया है, तो मैं आपसे एक और क्वेश्चन पूछता हूँ। मैंने अपने वीडियोस में पढ़ा चुका हूँ कि भैया फ्यूज़ क्या होता है ना, फ्यूज़ जो अपने मीटर मीटर में फ्यूज़ म्यूज़ लगा रहता है, उस फ्यूज़ का काम क्या है? जो आपके रिमोट रहता है, मतलब आ, क्या बोलेंगे, अपना बोर्ड रहता है जिसमें अपने टीवी का कनेक्शन है, फ्रिज का कनेक्शन है, दंड तूफान है, तो एक फ्यूज़ लगा होता है, तो उस फ्यूज़ का क्या काम है, कोई बता पाएगा मुझे? अगर कोई चैंपियन है तो मैं सुनना चाहूँगा कि कैसे क्या काम करता है वो। मैंने पढ़ा चुका हूँ, अगर किसी को नहीं पता तो मैं ज़रूर बताऊँगा, बट आप बताने की कोशिश करें, या फिर गूगल चाचा से पूछें। गूगल चाचा बोलता हूँ मैं, मतलब गूगल वाली मैडम से पूछें, प्यारा सा, वो बताए कि भैया फ्यूज़ क्या होता है। ठीक, what is the SI unit of electrical conductivity? इसको बोलते हैं mho, H M H O mho और सीमेन, या दोनों में से कोई भी नाम। तो इसको ध्यान रखिए, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी की बात आई तो उसको इसकी एसआई यूनिट होती है मोहो, ओके, और सीमेंस, कुछ भी, ठीक है, जो भी समझ में आ जाए। सेवनटीन्थ है, what is the SI unit of resistance. पूरी दुनिया को पता है, बचपन से ओम बोलते हैं इसको, ठीक है। What is the SI unit of resistivity, इसको बोलते हैं ओम मीटर। ध्यान रखिएगा, रेजिस्टेंस की ओम और रेजिस्टिविटी की ओम मीटर। आगे देखते हैं नाइनटीन्थ है, हु इन्वेंटेड द बैटरी. भैया बैटरी किसने इन्वेंट करी? एक बोल्टा नाम के साइंटिस्ट थे जिसने बैटरी को इन्वेंट किया, तो ये सिंपल सी बात है, ध्यान रखना आपको। ट्वेंटी नंबर का देखिए, which rays is not emitted from radioactive elements. कौन सी रेज हैं जो एमिट नहीं होती हैं रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स से? तो वो है दोस्तों आंसर कैथोड रे एमिट नहीं होती हैं। तो भैया होती कौन सी हैं? रेडियो एक्टिव से होती हैं अल्फा रेज, बीटा रेज और गामा रेज। अब भैया अगर मैं आपसे बोलूं कि किसका पावर ज़्यादा होती है, इसकी फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होती है कि बीटा की होती है कि गामा की, टेंशन की कोई बात नहीं है। डिस्क्रिप्शन में ये वाला वीडियो भी मैं डाल दूंगा, आपको पूरा पता चल जाएगा कि गामा रेज का पावर ज़्यादा होता है कि बीटा का, क्या अल्फा का, क्या एक्सरे का, सब पता चल जाएगा। टेंशन मत लीजिए दोस्तों, विद द हेल्प ऑफ मैंने ट्रिक्स ऑसम वीडियो बना दिया है, बस आप एक बार जाकर देख लेना, धूम मचा दोगे, आप खुश हो जाओगे। आप कहोगे कि अब मिला है सही चैनल भाई, क्योंकि मैं बिल्कुल ईमानदारी से मेहनत से पढ़ाता हूँ, तो मैं बिल्कुल आपको मतलब गारंटी देता हूँ कि आपको पूरा समझ में आएगा, है ना। डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, जीवन का उद्धार हो जाएगा। ये देखिए, what is the melting point of ice on Kelvin scale. अपना जो आइस बर्फ जो मेल्ट होता है वो केल्विन स्केल पे कितने उस पर डिग्री पे होता है, तो 273 केल्विन बोलेंगे उसको, या फिर 0 डिग्री सेल्सियस। ओके, ध्यान रखिएगा, जो अपना बर्फ पिघलता है या तो वो 273 डिग्री केल्विन बोलेंगे या फिर 0 डिग्री सेल्सियस पे पिघल जाता है। Twenty second, name the process which the body manufactures blood cells in the bone marrow is called. भैया कौन सी प्रोसेस है वो जिसमें अपनी बॉडी मैन्युफैक्चर करती है ब्लड सेल्स को बोन मैरो के अंदर, उसे बोलते हैं हेमेटोपोइसिस। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, बायोलॉजी का क्वेश्चन है। हेमेटोपोइसिस इस चीज़ को बोलते हैं मेरे दोस्तों, ध्यान रखिएगा। समझ में आया दोस्तों? चलो आगे बढ़ते हैं भाई। क्या है 23 देखिए, who is regard as the as the father of medicine, इनका नाम है हिपोक्रेट्स। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, फादर ऑफ मेडिसिन किसको बोलते हैं, हिपोक्रेट्स, है ना। चलिए भाई और जल्दी पढ़ते हैं। ये देखिए, बहुत वर्ल्ड क्लास, बहुत ही शानदार क्वेश्चन, कई बार छप चुका है और छपेगा भाई हर बार। Chicken pox is caused caused by, chicken pox काय से होता है मेरे भाई? बैक्टीरिया से होता है, वायरस से होता है, प्रोटोजोआ से होता है, काय से होता है? तो इसका आंसर दोस्तों वायरस। अब अगर आप सोच रहे होंगे भैया मुझको तो पता ही नहीं चलता कि वायरस से कौन कौन से डिसीज होते हैं, कौन से नहीं होते हैं, तो टेंशन की कोई बात नहीं। GOURAV TILTHIYA ना शानदार वीडियो बना दिया है, मैं हूँ GOURAV TILTHIYA, world class video दोस्तों, 110 के 1000% गारंटी दे रहा हूँ। अगर वीडियो पसंद नहीं आए तो कमेंट बॉक्स खाली मेरे दोस्तों, बोल देना कि गौरव सर आप झूठ बोल रहे थे। एक एक लाइन एक एक चीज़ पसंद आएगी। एक बार वायरस की ट्रिक मैं बताऊंगा आपको, है ना। पोलो जीत के अम्मी का अम्मी का स्मॉल चिकन हिट रहा, पूरी की ट्रिक एक ये ट्रिक है, इससे आपको पूरे के पूरे डिसीज पता चल जाएंगे कि भैया वायरस से क्या क्या होता है। I challenge you with due love and respect, आपको पूरा पसंद आएगा, गारंटी इस बात की। ज़रूर डिस्क्रिप्शन चेक करना, एक बार मेरी बात पर ट्रस्ट करना दोस्तों, एक बार बस। ये देखिए, अरे typhoid is caused by, caused में ये थोड़ा गलती से टाइप हो गया, सॉरी। तो typhoid is caused by bacteria, bacteria से ये होता है। अब वही वाली कहानी है भैया कि बैक्टीरिया से कौन कौन से डिसीज होते हैं क्या आपको पता है? तो बैक्टीरिया की मैंने शानदार ट्रिक बनाई है, कल टीटी ने पकड़ लिया विदाउट टिकट, तो डब्ल्यू से वूपिंग कफ हो गया, है ना, टी से टिटनेस हो गया, कल से कॉलेरा हो गया। इस तरीके से मैंने सारा प्रॉपर बताया है। फिर इसकी गारंटी लूंगा वन थाउजेंड परसेंट भाई, पसंद आएगा, आप हो जाओगे फैन। एक बार डिस्क्रिप्शन चेक कर लो, अगर जीवन का उद्धार ना हो जाए तो बोल देना भाई। पूरे इंडिया लेवल में मैं गारंटी ले रहा हूँ भैया कि पूरे हिंदुस्तान में इससे बढ़िया ऑथेंटिक चैनल मिल नहीं सकता आपको, क्योंकि पूरे खून पसीने के साथ पढ़ा रहा हूँ भाई मेरे में एक एक चीज़, है ना। तो ज़रूर देखिएगा आप।
Twenty six Alzheimer affects which part of the human body. सबसे पहले तो जो अल्जाइमर दोस्तों एक डिसीज़ होता है, इसमें क्या होता है, ह्यूमन बॉडी में कौन सा पार्ट अफेक्ट करता है, ब्रेन, है ना। अपने मतलब तो अपना जो भेजा है, अपना ब्रेन है, उसमें क्या है, अपन भूल जाते हैं बहुत सारी चीज़ें। जैसे मैं आपको बताता हूँ कि अपने अमिताभ बच्चन जी है ना, है ना, आपको बहुत शायद नहीं पता होगी, उनको एक डिसीज़ था या पता नहीं है कि नहीं, लेकिन उनको थोड़ा सा था प्रॉब्लम, क्योंकि जब वो एक बार भूतनाथ, भूतनाथ की शूटिंग पे गए थे तो डायरेक्टर ने उन्हें रट के चले गए भैया बच्चन साहब ने प्रॉपर स्क्रिप्ट क्या क्या बोलना क्या नहीं बोलना। तो भैया डायरेक्टर आए, कहने लगे यार बच्चन साहब थोड़ा स्क्रिप्ट में चेंज है, एक काम करो आप उनको ये बोलना डायलॉग। बच्चन साहब भैया भड़क गए, बच्चन साहब कहने लगे नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा यार, वो क्या है मेरे को अल्जाइमर की प्रॉब्लम है, गलत सलत डायलॉग हो जाएंगे, इसलिए पहले बताना था तुमको। तो बस मुझे ये पता था क्योंकि मैंने कहीं पढ़ा था ये, तो बस वहीं से मैं रिलेट करना चाहता हूँ कि ब्रेन से रिलेटेड होती है, इसमें भूल जाते हैं लोग, ठीक है। ये देखिए भाई काला अजर इज कॉज्ड बाय, ये दोस्तों प्रोटोजोआ से होता है। इसकी भी शानदार ट्रिक बना दी है मैंने। इसकी ट्रिक ये है भैया प्रोटोजोआ की कि रिया काम करके सोती है, तो रिया से डायरिया, पायरिया और दुनिया भर का कौन सा एक और है, है ना, का, काम से काला अजर। इस तरीके से मैंने प्रॉपर लिंक बना के ट्रिक बना के बनाया है। इसकी भी वन थाउजेंड परसेंट गारंटी मेरे दोस्तों, जाइए और वीडियो को देख लीजिए, आप हो जाओगे फैन और इतने खुश हो जाओगे, कमेंट तो करोगे गारंटी इस बात की। दस में से एक बंदा तो कमेंट ज़रूर करेगा, मैं बता रहा हूँ, जो बंदा जेन्युइन और जिसको सच में पसंद आएगा वीडियो तो, है ना। और मैं उम्मीद करूंगा कि आप ज़रूर कमेंट करके मुझे बताएंगे कि वीडियो कैसा लगा, क्योंकि इतना चैलेंज कर रहा हूँ तो कोई बात तो होगी मेरे दोस्तों, एक बार जाके ट्रस्ट करो और जाके देखो। Where is pituitary gland is located in the human body, ये बहुत शानदार भैया, ये अपने ब्रेन में होती है, जहाँ अपनी औरतें लोग ये टिक्की बिंदी लग लगाती हैं ना सर, सर में, है ना, दो आंखों के बीच में, आईब्रो के बीच में, वहीं पिट्यूटरी ग्लैंड होती है, छोटी सी मटर के दाने के बराबर। और भैया इसी को, ये बहुत सारी चीज़ों को कंट्रोल करती है, इसलिए पहले के टाइम पे जो पंडित जी मड्डित जी थे ना, जो अपने माथे में जो दुनिया भर के तिलक में लग लगा घूम रहे चंदन के और फंदन के, है ना, वो इसलिए घूमते थे क्योंकि उस टाइम पे क्या है, जो पिट्यूटरी ग्लैंड अगर बिल्कुल ठंडी और शांत रहेगी तो आप प्रॉपर डिसीजन ले पाओगे, प्रॉपर आपकी चीज़ें सीक्रेट होंगी और आप अच्छे डेवलप होंगे। तो इस तरीके से ये मतलब नेचुरल तरीका यूज़ करते थे। बट मुझे अब पता चला कि भैया कुल मिलाकर वो पिट्यूटरी ग्लैंड का ही खेल था। और जो दुनिया में चिल्लाते फिरते हैं कि भैया जो शंकर जी की तीसरी आँख, तीसरी आँख, तो वो तीसरी आँख कुछ नहीं, वो पिट्यूटरी ग्लैंड ही है, क्योंकि यहीं से बहुत सारी चीज़ें कंट्रोल होती है। अगर इस पर कंट्रोल हो गया पिट्यूटरी ग्लैंड पे तो आप धूम मचा दोगे। इसलिए अपने भोले बाबा शंकर जी कैला, कैलाश पर्वत पर ग्लेशियर बैठ के वहीं धूम मचाते थे और उनके पिट्यूटरी ग्लैंड की वजह से उनको तीसरी आंख बोलते थे। कोई अलग से तीसरी आंख तीसरी आंख नहीं थी भैया, मजाक चल रहा है क्या? कभी देखा किसी के इंसान की दो आंख के अलावा तीसरी आंख भी हो? भोलेनाथ है तो कुछ भी ऐसा नहीं है, उनकी तीसरी आंख मतलब पिट्यूटरी ग्लैंड, समझ लो इस बात को। और एक बढ़िया सा क्वेश्चन पूछता हूँ या बताता हूँ आपको, आप बहुत पूजा पाठ करते होंगे भैया भोलेनाथ भोलेनाथ, लेकिन भोलेनाथ रहते कहाँ थे पता है आपको? ये नेपाल में जो अपने पर्वत है ना मेरा भाई, है ना, नेपाल, नेपाल में रहते थे, अपने इंडिया में भी नहीं रहते थे भोलेनाथ। नेपाल साइड से अपने जो पूरे पर्वत है ना वहाँ रहते थे, वहीं कैलाश पर्वत, तो वहाँ अपने नेपाल वो रहते थे भोलेनाथ, और वहीं अपने गणेश जी खेलते थे इधर चूहा मुआ के ऊपर चढ़ चढ़ के, बस और क्या हो गया खेल। चलो ट्वेंटी नाइन क्या है, ring worm is caused by, ये भी बहुत शानदार है दोस्तों, ये फंगस से होती है ये वाली बीमारी, ठीक है। फंगस से कौन सी बीमारी होती है, ring worm is caused by fungus. इसकी भी मैंने एक ट्रिक बनाई है।
क्या बनाई है कि आ, क्या बोलता है, क्या था, रिंग बदली ऐसा कुछ था, रिंग बदली करके एक ट्रिक बनाई थी शानदार सी, उसमें सारा बता दिया मैंने कि फंगस से कौन कौन से डिसीज होते हैं, तो इसको भी जाकर देख लेना भाई। दो पार्ट हैं, पार्ट वन और पार्ट टू, दोनों पार्ट में सारी ट्रिक्स खत्म और आपका टंटा खत्म डिसीजेस का। आप कहीं का भी क्वेश्चन आएगा आप धूम मचा दोगे, गारंटी इस बात की GOURAV TILTHIYA की। लास्ट वाला देखिए, ये भी बहुत important, leprosy is caused by, ये दोस्तों बैक्टीरिया से बनती है। मैंने बोला ना कल टीटी ने पकड़ लिया विथ विदाउट टिकट, तो एल से लेप्रोसी बना है यहाँ, तो वो ट्रिक जरूर देखिएगा, पसंद आएगी। और भाई मैं एक और चीज़ बताना चाहता हूँ कि दुनिया की सबसे खतरनाक बीमारी लेप्रोसी मैं मानता हूँ। आप एक बार गूगल मैडम से पूछना, हे गूगल हाँ show me the play photos of leprosy disease, ऐसा वैसा, इतनी गंदी गंदी फोटोज़ आएंगी, आपका दिमाग खराब हो जाएगा। और आप उस फोटो को देखने के बाद ज़रूर खुश होंगे कि भाई अपनी लाइफ बहुत प्यारी है, लोग इतने बेकार तरीके से ज़िंदगी जी रहे हैं, आपको आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। कहते हैं कि दुश्मन को भी लेप्रोसी वाली बीमारी ना हो, कोढ़ बोलते हैं, कोढ़, बहुत बुरी बीमारी, मतलब बहुत ही बुरी, मतलब मौत से भी ज़्यादा बेकार है। तो आप ज़रूर जाके एक बार गूगल पे देखना कि लेप्रोसी बीमारी कैसी होती है, आपको पता चलेगा कि गौरव सही बोल रहा था। अपन बहुत ग्रेटफुल और बहुत खुश रहना चाहिए कि अपनी बॉडी बहुत सही है, अपन को दिख रहा है, आँख हाथ पैर हैं, चल रहे हैं, डिसीजन ले पा रहे हैं, घर में पंखा की हवा में बैठे हैं, टीवी चल रही है, इंटरनेट है, कोई दिक्कत नहीं है। अब रोने की दिक्कत नहीं है, बस इंप्रूव करो, है ना, क्योंकि अपन को ऐसी फर्जी बीमारी तो नहीं है, है समझ में आ रहा है। बहुत बेकार है, उंगली उंगली अकड़ जाती है भाई मेरे, बहुत बुरी बीमारी, जाकर देखना आप, है ना। इसलिए मैंने आपको बताया था कि आप ग्रेटफुल रहो, खुश रहो अपनी लाइफ से, मतलब रोते मत रहो कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, जो भी होगा अच्छा होगा, इंप्रूव करेंगे, मेहनत करेंगे, बस। अपन को ऐसी दिक्कतें तो नहीं है ना, लोग बहुत सफ़र कर रहे हैं, तो ज़रूर जाके इमेज देखिएगा, है ना। बैक्टीरिया होती। चलो भाई थैंक यू सो मच, मैं रिवीजन नहीं करवाऊंगा, टाइम वीडियो बड़ा हो जाएगा, इसलिए thanks for watching this video. Please do comment if you really like this video. अगर लगता है वीडियो दमदार है, गौरव सर ने सही बताया, बहुत कुछ अच्छा पढ़ाने की कोशिश करी है, तो कमेंट करके अपना पॉइंट ज़रूर रखें कि और कौन सा वीडियो चाहिए, मैं क्या इंप्रूव कर सकता हूँ और आपको वीडियो कैसा लगा बताइए। और शेयर एक बंदे को करना है जो कि आपका बेस्ट फ्रेंड है, जिसकी लाइफ में आप ग्रोथ कर, देखना चाहते हैं। कोई तो आपके जूनियर होंगे जो बोलते होंगे भैया दीदी हमको आप सजेस्ट करिए चैनल या पढ़ने के लिए, तो उनकी ज़रूर मदद करिए यार, उनकी नज़र में अपनी इमेज अच्छी बनाइए, है ना, ताकि वो भी कहें कहें कि हाँ यार वो वाले भैया ने या दीदी ने को सजेस्ट किया था, है ना। और आप शेयर नहीं करेंगे ना दोस्तों, मैं कुछ भी कर लूँ, कितनी मेहनत से बना लूँ, मेरा वीडियो कभी ऊपर उठ के नहीं आएगा। तो आपके सपोर्ट के बिना हमारी, हमारा कोई लेवल नहीं है, इसलिए आप सपोर्ट करेंगे तो ही हम ग्रो कर पाएंगे, सीधी बात यह है। तो आप प्लीज़ सपोर्ट करें अगर वीडियो पसंद आए तो, फालतू में नहीं, पसंद आए तो, है ना। और भैया सब्सक्राइब कर लो अगर लगता है कि जेन्युइन बंदा है, कंटेंट भी जेन्युइन है, पढ़ाने का तरीका सही है, इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव कंटेंट है, तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और अपनी लाइफ को इंप्रूव करें और पढ़ते रहें। और आपकी हेल्प करने के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक डाल दूंगा with the help of tricks, तो जाके ज़रूर देखिएगा, आप हो जाएंगे एकदम खुश और आपको लगेगा जीके में अब मैं धूम मचाऊंगा, क्योंकि शानदार तरीके से मैं पढ़ने वाला हूं, क्योंकि चैनल मिल गया world class Wifi Classes with Deepa and Gaurav. Okay, और लास्ट बात दोस्तों, दुनिया की सबसे खतरनाक बात, repetition is the key. Never underestimate the power of revision. Bar bar revision करिए, पाँच से छः घंटे हर दिन पढ़िए। अगर आप रोज़ पढ़ेंगे पाँच से छः घंटे, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, क्या आपका एग्जाम नहीं निकलेगा? एक बार दिल पे हाथ रख के बोल दो कि क्या मैं पूरे 2020 मैंने कंसिस्टेंट पढ़ाई करी, ये 2021 में फरवरी चल रहा है, क्या कंसिस्टेंट पढ़ाई करी? अगर करी तो आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा।
जितने भी champion Virat Kohli, Ronaldo, Lionel Messi, Roger Federer, Novak जोकोविच, है ना, सानिया नेहवाल, सानिया मिर्जा, जो बड़े बड़े चैंपियन है ना, वो लोग भी बहुत प्रैक्टिस करते हैं। That's why they are the champion. और अगर पढ़ने की बात आई तो I S, I P S भी बहुत मेहनत करते हैं दोस्तों, तब जाकर वो चैंपियन बनते हैं, तो वो भी मेहनत करते हैं। तो आप भी करिए, आप भी चैंपियन बनिए, मैं बस यही कहना चाहता हूँ। बस इतनी सी बात दोस्तों, अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कर देना, शेयर कर देना, and be consistent towards your goal, never ever give up, and be proud of who you are, and just work hard every single day towards your dream, doesn't matter what. हर दिन मेहनत करेंगे और धूम जरूर मचाएंगे अपन, है ना। चलो थिंक, थैंक यू।